Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए सबसे बड़ा SHARE INDIA का। अब इतनी ही स्टेटमेंट से आप जरूर समझ गए होंगे कि कौन सा है ये शेयर, सबसे बड़ा SHARE INDIA की जब बात हो रही है तो जरा गेस कीजिए कि कौन सा सबसे बड़ा SHARE INDIA का है। गेस करने वाली कोई बात है ही नहीं, समझ आप जरूर गए होंगे। लेकिन CANADA से आ रहा है 25,000 करोड़ रुपया इस कंपनी के लिए। भाई ये इतना बड़ा अमाउंट जो आ रहा है वो कहाँ से भाई, किस काम के लिए आ रहा है। साथ में इस स्टॉक का अगर आप TARGET देखोगे, जो ब्रोकरेज हाउसेस, जो ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस है, इतना ज़बरदस्त इसको TARGET दे रहे हैं भाई। आप इनके टारगेट्स देख के कहोगे भर लो भाई इस शेयर को, भर लो, जेब में भर लो, INVESTMENT वाला शेयर है। चलिए देखते हैं, TARGET तो दे दिए गए हैं, जरा हम भी देखें इसका टेक्निकल फंडामेंटल और ये 25,000 करोड़ रुपया किस काम के लिए आ रहा है इस छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और साथ में आप भी SHARE MARKET में अगर पैसा कमाना चाहते हो तो पहली रिक्वायरमेंट है, जल्दी से जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है डीमैट अकाउंट ओपन करने का लिंक, क्लिक कीजिए उसको और डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए, तभी आप SHARE MARKET में इन्वेस्ट कर पाओगे। सीधे लेके चलता हूं आपको ये लिस्ट। अगर आप देखें टॉप 100 स्टॉक्स देखें तो सबसे बड़ा शेयर आपको दिख रहा होगा कौन? टीसीएस नहीं, Reliance Industries. TCS is the second largest stock. अब देखिए रिलायंस इंडस्ट्रीज जो कि 10 लाख करोड़ के मार्केट कैपिटलाइजेशन को टच कर चुका है, टीसीएस 8 लाख करोड़ के आसपास अभी बैठा हुआ है। तो कहीं ना कहीं रिलायंस इंडस्ट्रीज में जो बड़ी खबर आ रही है, जरा इसको देखें और समझें। ये बड़ी खबर पहले देखेंगे, फिर बात करेंगे बाकी डिटेल्स की। तो RIL की जो एक आर्म है उसने 25,000 करोड़ के INVESTMENT CANADA के Brookfield से यहाँ पे साइन करी है। बहुत ही बढ़िया बात भाई। और ये काम किस चीज़ की, क्या काम होगा? अब ये देखिए जो क्लोजिंग होगी ट्रांजैक्शन की, जो टावर इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रस्ट है वो will own 100% of the issued paid up equity shares. देखिए टावर इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रस्ट जो Reliance Jio Infratel private limited है उसके लिए डील है। जियो आपको पता है भाई, रिलायंस जब जियो को लेके आया था तो सब कुछ फ्री में बांट के जो नंबर ऑफ सब्सक्राइबर इसने पकड़े, बाकी सारी टेलीकॉम कंपनी की वाट लग गई। Now there are only two big player in telecom sector. One is Bharti Airtel and the second one is Reliance Jio. I am not considering Vodafone Idea, क्योंकि आप देख पा रहे हो कि किस तरीके से वोडाफोन आइडिया का शेयर निस्तो नाबूद हो गया और अंडर 10 वो ट्रेड कर रहा है, बिल्कुल ख़त्म सा ही हो गया वोडाफोन आइडिया। आने वाले टाइम पे ऐसा लगेगा कि भाई जियो वोडाफोन आइडिया को भी खरीद लेगा, ऐसा हो सकता है भाई। वोडाफोन को जाना पड़ेगा, आइडिया को बेचारा कुछ नहीं मिलेगा, या तो एयरटेल खरीदेगा या जियो खरीदेगा। ये सब जियो के कारनामे हैं कि बाकी सारे भाग गए, बस बचा जियो और भारती एयरटेल।
अब Reliance Industrial Investment Holding Limited यानी कि RIIHL, जो कि होली ओन्ड सब्सिडरी है Reliance Industries Ltd की, उसने ये अभी Brookfield इंफ्रास्ट्रक्चर पार्टनर के साथ ये डील साइन की है 25,215 करोड़ की। बहुत ही बढ़िया बात भाई, मुझे लगता है भाई बहुत बेहतरीन। अब जियो के साथ ये डील अगर आप देखें, जो Reliance Jio Infratel private limited है, उसके जो पोर्टफोलियो में अभी तक तय 1,30,000 टेलीकॉम टावर्स है। कुछ टाइम बाद देखिए रिलायंस कम्युनिकेशन के टावर्स भी ये खरीदेंगे। तो आने वाले टाइम पे जो बैकबोन है Reliance Jio इन्फोकॉम लिमिटेड का नेटवर्क का, अब आप देख सकते हो ये Reliance Jio Infratel private limited. और जो कंपनी अभी प्लान कर रही है कि अपने इन टावर की स्ट्रेंथ को जो कि 1,30,000 के आसपास है, इसको बढ़ा के 1,75,000 करेंगे ताकि सर्विसेज अच्छी हो पाए। जियो, अब आप देखिए ये जो टावर पोर्टफोलियो है under 30 year master service agreement ये हुआ है। Mukesh Ambani जो कि करता धरता है Reliance Industries Ltd के, अभी सब कुछ पूरा जियो का सारा डिटेल देखिए Reliance Industries Ltd के अंदर आता है। अलग अलग सब्सिडरी जरूर है, लेकिन ऐसा कोई स्टॉक नहीं है कि जो Reliance Jio का स्टॉक लिस्टेड स्टॉक नहीं है। आने वाले टाइम में जरूर IPO आ सकता है Reliance Jio का, फ्यूचर को देख के अगर देखते हैं तो। और अब आप खुद सोचिए इतनी बड़ी ये डील है, बहुत ही बढ़िया मैं कहूँगा Reliance Industries Ltd. अब ये शेयर तो आपने देख लिया, जो TARGET की मैं बात कर रहा था 1850 का TARGET अभी इसको Goldman Sachs इक्विटी रिसर्च ने दिया है, बहुत ही बेहतरीन। The equity research ने ये कहा है कि आने वाले टाइम पे यानी कि फाइनेंशियल ईयर 21-22 में ज़बरदस्त प्रॉफिट हो सकता है, ज़बरदस्त अर्निंग हो सकता है, जो एवरेज रेवेन्यू पर यूजर है वो बढ़ सकता है, क्योंकि आपने देखा होगा किस तरीके से अभी टेलीकॉम कंपनीज ने अपने रेट्स बढ़ा दिए और इस तरीके से रेट बढ़ाए कि भाई प्रॉफिट तो होगा ही होगा। अब एक नज़र में आपको लेके चलता हूं सीधे रिलायंस इंडस्ट्रीज के फंडामेंटल्स के ऊपर। जरा देखें स्टॉक को, 10 लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन। इस कंपनी में जो मुझे नेगेटिव बात लगती है, लेकिन उसके ऊपर भी Mukesh Ambani जी कई बार सफाई दे चुके हैं, कंपनी के ऊपर 2.5 लाख करोड़ का डेट है, जो कि मुझे काफ़ी नेगेटिव लगता है। अब इस चीज़ को उतारने के लिए Mukesh Ambani जी कई बार सफाई दे चुके हैं। अगर ये डेट कम धीरे धीरे होता है आने वाले टाइम पे, ये 2.5 से 2 होता है, 2 से 1.5 होता है, इस तरीके से अगर कुछ प्रोग्रेस इसमें आने वाले 6 महीने साल भर में दिखेगी तो आप देखिए कि स्टॉक की जो वैल्यूएशन होगी, जो इसका जो 23-24 का पी रेशियो है ना, वो आपको और ज़्यादा देखने को मिलेगा। लोग इसमें और इंटरेस्टेड, ऑल्दो अभी भी लोग इसको खूब खरीद के रखते हैं। आप देखिए 27% का सेल्स ग्रोथ है, 10% का प्रॉफिट ग्रोथ है। आप देखिए हर बिजनेस में रिलायंस इंडस्ट्रीज ने अपने कदम रखे हुए हैं, चाहे वो हाइड्रोकार्बन एक्सप्लोरेशन हो, पेट्रोलियम रिफाइनिंग हो, उसकी मार्केटिंग हो, पेट्रोकेमिकल्स हो, रिटेल, डिजिटल सर्विसेज, हर जगह पे रिलायंस इंडस्ट्रीज का नाम है।
तो जैसा कि आपने देखा होगा अभी जो भारत पेट्रोलियम की बात चल रही थी कि रिलायंस इंडस्ट्रीज उसको खरीद सकता है इन एसोसिएशन विद, जैसे कि अपना सऊदी अरामको के साथ मिलकर उसको खरीद सकता है, ऐसी बड़ी बड़ी बातें निकल के आ रही है। क्योंकि रिलायंस जो है वो पेट्रोलियम का जो बिजनेस अभी इसका मतलब मैं कहूँगा कि इतना ग्रोथ नहीं है, लेकिन वहाँ पे जो मार्केटिंग का बिजनेस, पेट्रोलियम में मार्केटिंग का बिजनेस जो बेचते हैं petrol pump and all, refining में तो है ही है, लेकिन मार्केटिंग में भी ये उसको भी बहुत अच्छे से ग्रो करने जा रहा है। करंट का प्राइस अगर आप देखें आज की डेट में क्या कुछ रहा रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर में, शेयर 1571 के आसपास जो है क्लोज हुआ। अभी रिसेंटली जो इसने हाई बनाया था उससे थोड़ा सा करेक्शन इसमें जरूर देखने को मिला है। 42% की आज भी डिलीवरी देखने को मिली है, बड़ी डिलीवरी जरूर है, लेकिन इस स्टॉक को अगर देखा जाए कि थोड़ा और करेक्शन होता है तो मुझे लगता है कि अच्छी अपॉर्चुनिटी आ सकती है। इस शेयर को जरा देखिए, ये डेली चार्ट है। मुझे ये शेयर सबसे अट्रैक्टिव वैल्यूएशन में तब लगता है जब ये अपने 200 डे मूविंग एवरेज के पास आता है। तो ऐसे बड़े शेयर में कभी भी अगर आपको 10 से 15% के आसपास की गिरावट मिलती है तो मुझे लगता है कि उससे बढ़िया अपॉर्चुनिटी कोई हो नहीं सकती। आप यहाँ पे देखिए ऑलमोस्ट 1300 रुपये का शेयर था, 1300 रुपये का अगर मैं 20% भी कैलकुलेट करूँ, इस स्टॉक का अगर आप पूरा चार्ट उठा के ले लें, अभी ये बिल्कुल पीक पे मुझे देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर मैं कहूँगा जैसे कि अभी करंट प्राइस से, अब जैसे कि मैं पहले बता रहा था कितना 1300 के आसपास का अगर गिरावट देखें तो 10% होता है 130 रुपया। तो 1330 से 130 रुपये 140 रुपये गिरना मतलब कि 1200 की प्राइसिंग आप देख लीजिए, 1200 की प्राइसिंग से भी ये नीचे आया और 1000 रुपये के लेवल पे आ गया। 1000 रुपये का लेवल मतलब कि कितना हो गया, 130 से 230 रुपये ये गिरना, कितना 330 रुपये गिरना, तो सीधे लगा लीजिए आप कितना, एक 260 होता है तो 20% की ये गिरावट थी। तो ये बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी थी। ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम इसमें आती है। मैं कहूँगा 10 से 20% के बीच में कोई भी गिरावट है वो सब खरीदारी का मौका है इस बड़े शेयर में। और उससे नीचे अगर शेयर जाता है तो फिर आपके लिए वो बाइंग अपॉर्चुनिटी है। आप देख लीजिए रिसेंटली अभी अगर मैं मई 2019 के बाद की कहूँ तो ये ऑलमोस्ट 1440 से गिर के सीधे 1100 के लेवल पर आया था। उसके बाद तो इसने बड़ी रैली पकड़ी है और ऐसी गिरावट आपको टाइम टू टाइम बीच बीच में मिलती रहती है, हल्की फुल्की छोटी मोटी गिरावट देखिए देखने को मिलती रहती है। तो इन अपॉर्चुनिटीज़ को जरूर देखें, इनको ग्रैब करने की कोशिश करें। स्टॉक में अभी अगर करेक्शन आएगा थोड़ा टाइम पे, जैसे कि आज देखिए एक लाल कैंडल सा बड़ी लाल कैंडल दिख रही है, वॉल्यूम भी छोटे छोटे हो गए, तो profit booking time to time होती रहती है। म्यूचुअल फंड हाउसेज देखिए एक साथ एंटर करते हैं तो निकलते भी हैं, profit time to time book भी करते हैं। तो स्टॉक में जो भी करेक्शन आपको आया आप इसको मान के लीजिए अपने वॉच लिस्ट में हमेशा ऐड करके रखें और मौका मिले तो INVESTMENT बढ़िया। अब देखिए खुद रिलायंस इंडस्ट्रीज को आपने टेक्निकल लेवल पे भी देखा है, और जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ म्यूचुअल फंड हाउसेज, बड़े बड़े म्यूचुअल फंड हाउसेज, चाहे LIC की बात करो चाहे SBI mutual fund की बात करो, सब ने इसमें बड़ी INVESTMENT कर रखी है, आप क्लियरली देख सकते हो। और साथ में भाई अलग अलग जो इसकी कंपनीज है, जो इसमें प्रमोटर हैं, जैसे देवर्षि कमर्शियल हैं, Mukesh Ambani जी, नीता अंबानी जी, श्री चक्रा कमर्शियल है, इनकी कंपनीज है अलग अलग, और टाटा वम एंटरप्राइजेज है, तो ये सब अंबानी फैमिली का, ये पूरा पूरा Mukesh Ambani जी का ये शेयर बहुत ही ज़बरदस्त। लेकिन एक बात अगर देखिए कितने सारे म्यूचुअल फंड हाउसेस ने इसमें इन्वेस्ट किया हुआ, थोड़ा थोड़ा करके सबने शेयर्स इसमें खरीदे हुए हैं। अच्छी मुझे ये नहीं लगती इसमें एक बात कि भाई इतना बड़ा स्टॉक है लेकिन ये डिविडेंड नहीं देता, थोड़ा सा डिविडेंड जरूर इसको बढ़ाना चाहिए ताकि इन्वेस्टर और इसमें अट्रैक्ट हो, थोड़ा और डिविडेंड इसको देना चाहिए। जो ये 6 रुपये 7 रुपये का डिविडेंड देता है तो कहीं ना कहीं एटलीस्ट 1% 2% का 1% के आसपास का डिविडेंड यील्ड तो होना ही चाहिए। देखिए इसका 0.50 भी नहीं है इसका डिविडेंड यील्ड का परसेंटेज। बात करते हैं बोनस की, तो स्टॉक ने अब तक 4 बार बोनस दिया, लास्ट बोनस 2017 में 1:1 का दिया। तो ये आपने देखा रिलायंस इंडस्ट्रीज, Reliance Jio जिन्होंने 25,000 करोड़ की डील यहाँ पर की है CANADA के साथ। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you for watching the video.